Hey guys, this is Monika Singh and welcome to our channel. जैसा कि आपको पता है कि हम B.Ed.1st year के लेसन प्लान्स कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके चॉइस के अकॉर्डिंग मैं आपको lesson plan provide करा सकूँ। हालांकि अभी तक हमने इंग्लिश, मैथ्स साइंस के लेसन प्लान्स हिंदी लैंग्वेज में किए हैं, ठीक है। इसके अलावा सोशल साइंस के lesson plan हमने हिंदी लैंग्वेज में देखे कुछ, और उसको भी हम कंटिन्यू धीरे धीरे करके कर रहे हैं। साथ ही आपके मैथ्स के इंग्लिश लैंग्वेज में lesson plan provide कराए जा रहे हैं। और अभी ज़रूरत थी सोशल साइंस की, कमेंट आ रहा था, तो इसलिए हाँ थोड़ा सा लेट हो गया, बट ये कंटिन्यू रहेगा, तो आप कर सकते हैं जिनको भी ज़रूरत है। तो ये सोशल साइंस का इंग्लिश लैंग्वेज में आज पहला lesson plan है हमारा, ठीक है। I hope कि आपको हेल्प करेगा। हेल्प करता है तो प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दीजिए, किसी भी तरीके से दे सकते हैं आप, कमेंट करके या लाइक डिसलाइक करके, उससे पता चल जाता है कि आपके कुछ काम आ रहे हैं या नहीं। इसमें कुछ और इम्प्रूवमेंट करना है, कोई और भी बात है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। तो हम देख लेते हैं अपने lesson plan को। पैटर्न वही है हमारा शुरुआत का, जो इंट्रो है, लेसन नंबर रहेगा, डेट, क्लास सेक्शन मेंशन करेंगे, सब्जेक्ट, स्कूल और सब सब्जेक्ट। आप ये जो lesson plan है वो सिक्स टू नाइन, एट, नाइन यहाँ तक लेवल का बना सकते हैं, ठीक है। आप खुद भी कोशिश कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी तक आपको समझाया भी है लेसन प्लान्स में आप कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें तैयार करते हैं, किस क्वेश्चन का क्या मतलब होता है ना, हेडिंग्स वगैरह का, तो आप अपने आप भी कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि कैसे तैयार, तैयार करना है आपको। <clears throat> देखिए, तो Topic है हमारा the solar system. सबसे पहले जनरल ऑब्जेक्टिव्स आ जाते हैं Topic के बाद। जनरल ऑब्जेक्टिव्स आप जानते हैं आपके सब्जेक्ट पर डिपेंड करते हैं, और हमने यहाँ सोशल साइंस में मोस्टली मैंने जितना भी देखा बुक में भी पता चला कि जो आपके सब सब्जेक्ट है उस पर हम बेस्ड यहाँ पे जनरल ऑब्जेक्टिव्स रखते हैं। जैसे कि साइंस और मैथ में हमने जब देखा था तो वहाँ हम पूरा का पूरा साइंस मानकर चलते थे, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं मानते थे अलग अलग से। मैथ्स में भी हम अलजेब्रा वगैरह अलग अलग नहीं मानते थे, पूरा मैथ्स मानते थे। तो वहाँ जनरल ऑब्जेक्टिव बेसिक हमारा जो सब्जेक्ट है उसके ऊपर डिपेंड था। लेकिन हमने जब देखा यहाँ सोशल साइंस में तो इसमें जो हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स हैं वो सब सब्जेक्ट पर डिपेंड करते हैं। मतलब हमारा जैसे जनरल ऑब्जेक्टिव यहाँ सब सब्जेक्ट ज्योग्राफी पर डिपेंड है, उस पर बेस्ड बनाया गया है, ठीक है। तो आपको ऐसे ही रखना है, अपना सोशल साइंस ऐसे ही रखिए कि सब सब्जेक्ट आपका जो है उसी पर के अकॉर्डिंग आप जनरल ऑब्जेक्टिव सेट करेंगे। हाँ, अगर हम ज्योग्राफी के जितने भी बनाते हैं उसमें हम जनरल ऑब्जेक्टिव यही रखने वाले हैं सेम, ठीक है। ऐसे ही <coughs> अगर हिस्ट्री रहता है आपका तो हिस्ट्री के लिए अलग रहेंगे, जितना भी हिस्ट्री वाला पोर्शन है उसके लिए वैसे रहने वाले हैं हिस्ट्री के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आपके ये ज्योग्राफी से रिलेटेड आपके जनरल ऑब्जेक्टिव हो जाते हैं। इसके बाद स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव आता है जिसमें कि हम अपने Topic के अंदर जो सब टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, जो अंदर हम lesson plan में अपने टॉपिक्स लेंगे, क्या क्या लेने वाले हैं, उस पर बेस्ड आपके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव होते हैं। तो ये आपके हर Topic पे चेंज होगा। अगर ज्योग्राफी का आपको Topic अगला ले रहे हैं तो उसमें जनरल ऑब्जेक्टिव आप सेम रख सकते हैं, लेकिन स्पेसिफिक आपका चेंज हो जाएगा।
आगे टीचिंग एड में हमने लिया है रोल अप बोर्ड, वहाँ पे आप कुछ लिखकर शो कर रहे हैं या बनाकर लेकर आए हैं वो, या पिक्चर और चार्ट के से रिलेट करके भी आप सोलर सिस्टम में जो जो चीज़ें आप एक्सप्लेन करने वाले हैं वहाँ आप इनकी हेल्प ले सकते हैं। या तो रोल अप बोर्ड पे बना लीजिए या पिक्चर चार्ट जो कुछ भी आप चाहते हैं। एक बेसिक सा स्ट्रक्चर आपके पास होना चाहिए जिससे कि बच्चे को समझ आ जाए, ठीक है, वहाँ पर शो करने के लिए, क्योंकि खाली खाली सिर्फ एक्सप्लेन करने से बच्चे बोर हो सकते हैं, ठीक। तो आपकी टीचिंग के लिए ज़रूरी है कि आप उसको कितना इंटरेस्टिंग बना सकते हो। पिक्चर्स वगैरह से बच्चे थोड़ा सा फोकस देकर समझेंगे भी और सुनेंगे भी, ठीक है। तो वो चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आगे प्रीवियस नॉलेज है, तो प्रीवियस नॉलेज बच्चे को सन, स्टार, अर्थ वगैरह के बारे में बेसिक सी नॉलेज होगी होगी, ये हम मान के चलते हैं, ठीक है। इसके बाद जब हमारा lesson plan स्टार्ट होता है तो यहाँ सबसे पहले हम टीचिंग पॉइंट्स लिखते हैं, क्या क्या हम पढ़ाने वाले हैं। इसके बाद हमारा आ जाता है क्या, इसके बाद आते हैं ये बिहेव टीचिंग ऑब्जेक्टिव, जो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है उससे ही कनेक्ट करके हम यहाँ टीचिंग ऑब्जेक्टिव लिखते हैं, ठीक है। आगे प्यूपल टीचर एक्टिविटी में जब हम क्वेश्चंस करेंगे, एक्सप्लेनेशन करेंगे, ठीक है, वो हमारा यहाँ प्यूपल टीचर एक्टिविटी में आ जाता है। आगे स्टूडेंट एक्टिविटी में बच्चे ध्यान से सुन रहे हैं, आंसर कर रहे हैं, वो सब यहाँ स्टूडेंट्स एक्टिविटी में आएगा। या हम अगर कोई भी चीज़ें लिख रहे हैं ब्लैक बोर्ड पर या कोई पिक्चर शो कर रहे हैं, वो हमारा यहाँ मेथड या टीचिंग एड में आ जाता है। इसके बाद एवेल्युएशन, कुछ हमने बच्चे को जब तक टॉपिक पढ़ा लिया उसके बाद हमें ये भी जानना होगा उनको समझ में आया या नहीं, उसके लिए हम एवेल्युएशन क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। उनको समझ में आया तो वो आंसर इसका ज़रूर करेंगे। तो हम लास्ट कॉलम में यहाँ सारे टॉपिक्स पढ़ा के वहाँ एवेल्युएशन करेंगे, ठीक है। हालांकि जो आपके ये lesson plan है उसमें थोड़ा बहुत चेंज होता है, हर एक किसी के प्रोफेसर का lesson plan बनाने का तरीका अलग होता है, अलग-अलग बुक में आपको lesson plan अलग-अलग पैटर्न पर थोड़ा बहुत डिफरेंट डिफरेंस देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा जो इवेल्युएशन है आप टॉपिक बाय टॉपिक भी कर सकते हैं, एक दो क्वेश्चन पूछ लीजिए जो आपने समझा दिया उसी से रिलेट करके। हालांकि हमने जो lesson plan में इवेल्युएशन किया है, इवेल्युएशन क्वेश्चन किए हैं, वो लास्ट में किए हैं, ठीक है। इसके बाद सबसे पहले आते हैं हमारे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस जो हमारे प्रीवियस नॉलेज पर नॉलेज पर बेस्ड होते हैं। यहाँ हमने क्वेश्चन किए बच्चे से और मैक्सिमम फाइव क्वेश्चन कर सकते हो। लास्ट क्वेश्चन ऐसा मान के चलते हो आपके बच्चे को आंसर नहीं आता होगा। अगर रियल टीचिंग में आप जब करा रहे हो अपने lesson plan के अकॉर्डिंग बच्चा आंसर कर भी देता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको lesson plan के अकॉर्डिंग ही अपना पैटर्न आगे चलते रहना है, कंटिन्यू करना है, इसमें कुछ आ, कम ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मान के चले बच्चे ने आंसर नहीं दिया तो वो हमारा प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। फिर स्टेटमेंट ऑफ एम लेते हैं जहाँ पर हम ये अपने लास्ट वाले क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर देते हैं कि यहाँ क्या कहना चाह रहे थे। जैसे हमने पूछा व्हाट विल यू, एक सेकेंड, यहाँ एक वर्ड मिसिंग हो गया है तो आप वो देख लीजिएगा, लिख लीजिएगा व्हाट विल यू कॉल्ड या से, यहाँ पर आप लिखेंगे है ना व्हाट विल यू, इसके बाद कॉल्ड या से कोई भी एक वर्ड लिख लेंगे, all those objects shining in the sky. तो हमने एक्सप्लेन कर दिया the sun, the moon and all stars, those objects shining in the night sky are called celestial bodies. इसके बाद हम बताते हैं today we will discuss about those celestial bodies and the solar system. ठीक है, तो हमने क्वेश्चन से कनेक्ट करते हुए ये बता दिया कि हम आज क्या पढ़ाने वाले हैं। और हमको ऐसे ही क्वेश्चन करने होते हैं जो हमारे Topic को कनेक्ट कर सकें। ठीक है, इधर उधर के आलतू फालतू क्वेश्चंस नहीं करने जिससे समझ में ही नहीं आए कि आप क्या पढ़ाने वाले हो। क्वेश्चंस ऐसे होने चाहिए जो आपको Topic पर कनेक्ट कर सके। ठीक है, स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली। इसके बाद जब हम आगे चलते हैं तो हमारा सबसे पहले हमने लिया स्टार्स एंड कॉन्स्टलेशन। तो students will explain about stars and constellation in detail. ये हमारा ऑब्जेक्टिव है कि बच्चे इसको एक्सप्लेन कर पाएंगे। ठीक, डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस बच्चे को Topic पर लाने के लिए, उसे कनेक्ट करने के लिए हम डेवलपमेंट्री क्वेश्चंस कर सकते हैं। डेवलपमेंट्री क्वेश्चन नाम से आपको पता चल रहा है कि डेवलप है ना, विकास हो रहा है बच्चे का, तो बच्चा क्या कर पाएगा, अपने जो क्वेश्चंस के अकॉर्ड बेस्ड कर कर उस पर अपने जो नॉलेज हो उसको डेवलप कर पाएगा। ठीक है, अपने जो आगे हम समझाने वाले हैं Topic है उसको कनेक्ट कर पाएगा। ये हमारा ऑब्जेक्टिव होता है, ये उद्देश्य होता है। तो डेवलपमेंट्री क्वेश्चन किया, दो कर लिए हमने, दो से कम, हालांकि एक दो कर लेने हैं, मतलब दो से कम नहीं होने चाहिए, दो तो कम से कम रहे ही। ठीक है, इसके बाद ये बच्चे ने आंसर किया। अब टीचर्स स्टेटमेंट में हमने स्टार के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, कॉन्स्टलेशन के बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। आगे आएगा आपका यहाँ तक आप नीचे कॉन्स्टलेशन यहाँ तक आप एक्सप्लेन कर रहे हैं, ये टीचर्स स्टेटमेंट में पूरा आ गया आपका। फिर स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली। अब जो कॉन्स्टलेशन या स्टार्स की बात है वो यहाँ पिक्चर आपने शो कर दी, यहाँ आपने क्या दिखा दिया है, एक कॉन्स्टलेशन दिखा दिया है। एक सेकेंड देखिए, आपने क्या दिखा दिया, एक कॉन्स्टलेशन दिखाया है जिसे सप्तऋषि कहते हैं या उर्सा मेजर भी कहते हैं इसे। ठीक है, तो आपने बच्चे को ये शो कर दिया जिससे उनको समझ में आ जाएगा कि कॉन्स्टलेशन क्या होते हैं। और स्टार तो हैं ही, नज़र आ रहे हैं आसपास। ठीक है, और ये जो कॉन्स्टलेशन है आपको पता ही है स्टार से मिलकर बनते हैं, ग्रुप ऑफ स्टार्स होता है। अच्छा, आगे जब हम चलते हैं तो आगे प्लेनेट आता है हमारा। प्लेनेट से रिलेट करते हुए ये डेवलपमेंट्री क्वेश्चन हो गए, बच्चे ने आंसर किया। टीचर स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट में हमने प्लैनेट को थोड़ा समझा दिया। फिर नेक्स्ट हमारा Topic आया द सोलर सिस्टम। तो सोलर सिस्टम के लिए हमने यहाँ डेवलपमेंट्री क्वेश्चन किए, ये पिक्चर की हम हेल्प ले रहे हैं बच्चे को समझाने के लिए, उनको पता तो होना चाहिए कैसा दिखता है सोलर सिस्टम, हालांकि देखा होगा उन्होंने, लेकिन अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे आप पिक्चर के अकॉर्डिंग। ठीक है, पिक्चर शो करते हुए यहाँ आपने बता दिया टीचर स्टेटमेंट में आपने ये एक्सप्लेन कर रहे हैं यहाँ पर सोलर सिस्टम होता क्या है। स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली, ये देखिए आप अच्छे से नज़र भी आ रहा होगा। तो इस तरीके से या तो आप बना लीजिए छोटा मोटा सा कुछ, या फिर आप पिक्चर अगर आपके प्रिंट आउट मिल सकता है या पुरानी नोटबुक वगैरह बुक में से या न्यूज़पेपर कहीं से मिलता है तो वो आप पेस्ट कर सकते हैं अपने lesson plan के अंदर। ठीक है, थोड़ा आपके lesson plan भी सुंदर हो जाते हैं इससे, जब आप ये चीज़ें पिक्चर हो गया या फिर आपकी जो बाकी ब्लैक बोर्ड वर्क होता है उसको शो करने से थोड़ा अच्छा दिखता है आपका lesson plan. तो यहाँ तक आपका ये पूरा होता है आपका सोलर सिस्टम यहाँ तक। फिर नेक्स्ट आपका आता है ऑर्बिट्स ले रहे हैं हम। तो कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन किया हमने। कॉम्प्रिहेंसिव क्या था, ये आपके जो आपने पीछे एक्सप्लेनेशन दिया उससे रिलेटेड ही होता है, लेकिन आगे आप कनेक्ट करने के लिए होता है अगले टॉपिक से, ठीक है। तो कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन कर दिया आपने, एक एक कर लिया आगे अपने एक्सप्लेनेशन को बढ़ाने के लिए। यहाँ आपने बता दिया कि ऑर्बिट होता क्या है। स्टूडेंट्स आर लिसनिंग केयरफुली। इसके बाद ये आपने इस पिक्चर के अकॉर्डिंग शो कर दिया कि ऑर्बिट्स किसे कहते हैं। इसके बाद हमने जो इवेल्युएशन क्वेश्चन की बात की थी, ये आपके आगे इवेल्युएशन क्वेश्चन, ठीक है। फोर हमने इवेल्युएशन क्वेश्चन कर लिए जो हमने पूरा एक्सप्लेन किया उससे रिलेट करते हुए। इसके बाद यहाँ हम लास्ट में होमवर्क देते हैं। तो सबसे पहले हमने एक क्वेश्चन रखा है कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, कुछ तीन क्वेश्चंस दे दिए हमने जिसका वो आंसर करेंगे, ठीक है, होमवर्क हो गया। इसके बाद कुछ ट्रू फॉल्स दिए हैं तो तीन आपने ट्रू फॉल्स दे दिए। तो होमवर्क आपकी मर्जी है, कैसे भी दे सकते हैं आप, क्वेश्चन आंसर दे सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स दे सकते हैं, ट्रू फॉल्स दे सकते हैं, मैचिंग दे सकते हैं आप। हालांकि यहाँ पे सोलर सिस्टम भी ड्रॉ करने के लिए दे सकते थे, बट मुझे नहीं लगा तो मैंने नहीं रखा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस चीज़ को रख सकते हैं। तो आई होप आपको ये हेल्प हेल्प करेगा lesson plan. पीडीएफ याद रख, आपको पता ही है, जिनको नहीं पता वो उनको पीडीएफ कहाँ से ले लेना है, Telegram से ले लेना है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Telegram चैनल, जिससे कि आपको पीडीएफ जब अपलोड किया जाए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप डाउनलोड कर लें, ठीक है। सो आगे आपकी वीडियोज़ आती रहेंगी ऐसे lesson plan की, ठीक है। तो आप जुड़े रह सकते हैं। Thanks for watching.